फ्रेंड्स, स्वागत है एक नई वीडियो में। आज हम बात करने वाले हैं, अगर आप भी तीन ए तीन पत्ती ऐप इस्तेमाल कर रहे हैं और आपको भी ऐप में add bank account remove करना है तो कैसे आप add bank account को रिमूव कर सकते हैं। तो आज के वीडियो में यही बात करेंगे। और इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, बेल आइकन के बटन जरूर दबा दें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और किसी फ़ोन से रिलेटेड, गूगल पे से रिलेटेड, ऐप से रिलेटेड कोई भी जानकारी चाहिए तो आप हमें कमेंट्स करके बता सकते हैं, नहीं तो आप वीडियो प्लेलिस्ट में जाके आप वहां से भी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो आपको सबसे पहले ऐप को ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको इस टाइप से इंटरफेस देखने को मिलेगा। सबसे टॉप में विड्रॉल पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको इस टाइप से इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा प्लस bank account, तो आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको इस टाइप से इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो आपको कोई दूसरा bank account ले लेना है, इस सबको आपको रिमूव कर लेना है। रिमूव करने के बाद आपको इस टाइप से इंटरफेस देखने को मिलेगा। फर्स्ट नंबर पे आपको डालना है अकाउंट नंबर, सेकंड नंबर पे आपको डालना है नेम, जो भी आपके बैंक में आपका नेम है वो नेम डालना है। थर्ड नंबर पे आपको डालना है बैंक नेम, फोर नंबर पे आपको डालना है मोबाइल नंबर, जो आपके bank account के साथ लिंक होगा वही मोबाइल नंबर डालना है। और फाइव नंबर पे आपको डालना है आईएफएससी कोड, सिक्स नंबर पे आपको डालना है bank branch name, seven number पे आपको डालना है ईमेल एड्रेस। डालने के बाद आपको सेव पर करना है क्लिक। सेव पर क्लिक करने के बाद आपको इस टाइप से इंटरफेस देखने को मिलेगा। आपने जो भी मोबाइल नंबर डाला होगा ओटीपी पर क्लिक करना है, उस पर ओटीपी आएगा और यहाँ पर ओटीपी डालना है, सबमिट पर क्लिक कर देना है। आपका ऐड वाला bank account remove हो जाएगा, दूसरा bank account यहाँ पर ऐड हो जाएगा। तो आप इसी तरह से bank account को रिमूव कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। और हमारा वीडियो देखने के लिए share, subscribe, like, bell icon के बटन जरूर दबा दें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।